हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे Lesson 15 Jhanda uncha rahe Hamara, यानी कि हमारे देश का जो झंडा है हमेशा ऊंचा रहना चाहिए। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। प्रत्येक देश का अपना एक झंडा होता है। हमारे देश के झंडे का नाम तिरंगा है। इस झंडे में तीन रंग की बराबर अनुपात की पट्टियां हैं, यानी कि हमारे जो देश का झंडा है, ये जो पट्टियां हैं, इनका जो मेजरमेंट है सेम है, तीनों का एक जैसा है, अलग-अलग नहीं है। सबसे ऊपर की पट्टी का रंग केसरी है, केसरी यानी ऑरेंज कलर। यह रंग वीरता और त्याग का सूचक है। यह रंग हम, हमें उन शहीदों की याद दिलाता है जिन्होंने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए अपने प्राण तक निछावर कर दिए। मध्य भाग की पट्टी का रंग सफ़ेद है। यह देख सकते हैं आप, ये मध्य यानी मिडल, तो ये सफ़ेद रंग का है। यह रंग शांति और सत्य का प्रतीक है। हम किसी भी देश के साथ युद्ध करना नहीं चाहते, सबके साथ शांति और मित्रता चाहते हैं। सफ़ेद पट्टी के मध्य एक नीले रंग का चक्र है। ये जो चक्र होता है बच्चों, ये नीले रंग का होता है। नीला रंग विशाल आकाश और गहरे समुद्र का प्रतीक है। यह चक्र सम्राट अशोक के धर्म चक्र से लिया गया है। सम्राट अशोक एक शांति प्रिय सम्राट थे, इसलिए उन्होंने महात्मा बुद्ध की शरण ली थी तथा शांति का मार्ग अपनाया था। इस चक्र में 24 तार हैं जो निरंतर गति और विकास की ओर संकेत करते हैं। 24 तार यानी कि इसके अंदर 24 स्पोक्स हैं, इन्हें स्पोक्स कहते हैं इंग्लिश में। निचले भाग की पट्टी का रंग हरा है। यह रंग प्रकृति की हरियाली और समृद्धि का प्रतीक है। हरियाली लहलहाते खेतों और समृद्ध उद्योग और व्यापार की उन्नति से प्रकट होती है। हरियाली लहलहाते खेत मतलब जहाँ पे खेत हरे भरे हों। समृद्धि मतलब डेवलपमेंट, प्रोग्रेस, उद्योग यानी कि इंडस्ट्रीज और व्यापार यानी कि बिजनेस। तो ये जो हरे रंग की पट्टी है वो हमारे देश का प्रोग्रेस और उन्नति के बारे में बताता है। 15 अगस्त हमारा स्वतंत्रता दिवस है। इस दिन हमारा देश अंग्रेजों की दासता, दासता यानी गुलामी से मुक्त हुआ था। इसे हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री स्वर्गीय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने सर्वप्रथम दिल्ली के लाल किले पर 15 अगस्त 1947 को फहराया था। इसी की स्मृति में प्रतिवर्ष 15 अगस्त तथा राष्ट्रीय पर्वों पर लाल किले तथा पूरे देश में झंडा फहराया जाता है। तो सबसे पहले जवाहरलाल नेहरू जी, जो कि हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे, लाल किले पर फहराया था। तो अब प्रतिवर्ष हर साल इसी की याद में हम हर समय, हर साल 15 अगस्त को और दूसरे राष्ट्रीय पर्व जैसे कि रिपब्लिक डे, गांधी जयंती को हम लोग ये लाल किले पर यह झंडा फहराया जाता है। अब भारत के नागरिक इसे अपने घरों, दफ्तरों, भवनों, स्कूलों, कॉलेजों आदि पर न केवल राष्ट्रीय पर्वों पर बल्कि किसी भी दिन फहरा सकते हैं। हम सबका कर्तव्य है कि हम इसका सम्मान करें। जब राष्ट्रीय जब ध्वज फहराया जाए, राष्ट्रीय ध्वज यानी कि फ्लैग, हमारा नेशनल फ्लैग, या राष्ट्रगान गाया जाए, तब हमें सम्मान देने के लिए शांतिपूर्वक खड़े रहना चाहिए। हमें अपने राष्ट्रीय ध्वज की सदैव रक्षा करनी चाहिए। इस प्रकार हमारा झंडा हमारी आज़ादी, हमारे आत्मसम्मान, हमारे स्वाभिमान और हमारी एकता का प्रतीक है, जिसे देखते ही हमारे भीतर देश प्रेम का असीम स्रोत बहने लगता है। यह झंडा तिरंगा हम सब का है। हमारा कर्तव्य है कि हम इसकी शान में कोई कमी ना आने दें और यह हमें हमेशा हवा में ऊंचाइयों पर लहराता दिखाई दे। कि बच्चों, ये जो झंडे की जो इज्जत है हमारे देश की इज्जत से रिलेटेड है। अगर हमारे देश की इज्जत होगी तभी तो झंडे की भी इज्जत होगी। तो इसीलिए ये झंडा हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसकी इज्जत को बचाना हमारा परम धर्म है। इस प्रकार हमारा राष्ट्रीय झंडा हमें यह संदेश देता है कि हम वीरता, त्याग, शांति और प्रेम से अपने देश का निरंतर विकास करते रहें। अब हम करेंगे इस पाठ के शब्दार्थ। तिरंगा, तीन रंगों का समूह यानी इकट्ठ, कलेक्शन ऑफ थ्री कलर्स। न्योछावर, त्याग करना, सेक्रीफाइस। सम्राट अशोक, मौर्य वंश का एक राजा। महात्मा बुद्ध, बौद्ध धर्म को चलाने वाले। शहीद, देश के लिए अपने को कुर्बान करना। असीम, सीमा रहित, मतलब जिसकी कोई सीमा नहीं होती। प्रधानमंत्री, किसी देश का सबसे बड़ा मंत्री। स्वर्गीय, मृत्यु को प्राप्त। स्मृति, याद। राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय देश, राष्ट्र या देश का त्यौहार। जैसे कि बच्चों दिवाली होती है, ये एक रिलीजियस त्यौहार है, लेकिन राष्ट्रीय पर्व होते जैसे Republic Day, Independence Day, Gandhi Jayanti, ये पूरे देश में मनाया जाता है। समृद्धि, उन्नति, खुशहाली। स्रोत, धारा। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। क्वेश्चन नंबर वन, हमारे देश के झंडे को क्या कहते हैं? आंसर, हमारे देश के झंडे को तिरंगा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, इसे तिरंगा क्यों कहते हैं? उत्तर, हमारा झंडा तीन रंगों का होने के कारण तिरंगा कहलाता है।
क्वेश्चन नंबर थ्री, केसरी रंग की पट्टी किन शहीदों की याद दिलाती है? उत्तर, केसरी रंग की पट्टी हमें उन शहीदों की याद दिलाती है जिन्होंने अपने देश को आज़ाद करवाने के लिए अपने प्राण निछावर कर दिए थे। क्वेश्चन नंबर फोर, सफ़ेद रंग किसका प्रतीक है? उत्तर, सफ़ेद रंग शांति और सत्य का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, नीले रंग का चक्र किस सम्राट का धर्म चक्र है? उत्तर, नीले रंग का चक्र अशोक सम्राट का धर्म चक्र है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नीले रंग के चक्र में कितने तारे हैं? उत्तर, नीले रंग के चक्र में चौबीस तारे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, हरा रंग किसका प्रतीक है? उत्तर, हरा रंग हरियाली और समृद्धि का प्रतीक है। क्वेश्चन नंबर एट, सबसे पहले राष्ट्रीय झंडे को किसने, कब और कहाँ फहराया था? उत्तर, स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने सबसे पहले 15 अगस्त सन 1947 को राष्ट्रीय झंडे को दिल्ली के लाल किले से फहराया था। क्वेश्चन नंबर नाइन, हमें राष्ट्रीय झंडे का सम्मान कैसे करना चाहिए? उत्तर, जब भी राष्ट्र ध्वज फहराया जाए तो राष्ट्रगान गाया जाए, तब हमें इसका सम्मान करते हुए शांतिपूर्वक खड़े हो रहना चाहिए। आगे बढ़ते हुए हम करते हैं वाक्य पूरा करो। झंडे में तीन रंग की बराबर अनुपात की पट्टियाँ हैं। हम सबके साथ डैश और डैश चाहते हैं। हम सबके साथ शांति और मित्रता चाहते हैं। नीला रंग डैश आकाश और डैश समुद्र का प्रतीक है। नीला रंग विशाल आकाश और समुद्र और नीले समुद्र, नीला सम, नीला रंग विशाल आकाश और गहरे समुद्र, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, समुद्र का प्रतीक है। चक्र के 24 तार निरंतर गति और विकास की ओर संकेत करते हैं। हमें राष्ट्रीय ध्वज की सदैव रक्षा करनी चाहिए। अब हम करेंगे पढ़ो, समझो और लिखो। राष्ट्र प्लस ईय राष्ट्रीय, भारत प्लस ईय भारतीय, देश प्लस ईय देशीय, मित्रता मित्रता, वीर प्लस ता वीरता, दास प्लस ता दासता यानी गुलामी, स्वतंत्र प्लस ता स्वतंत्रता। इक लगाकर नए शब्द बनाओ। उद्योग प्लस इक औद्योगिक, व्यापार प्लस इक व्यापारिक। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वह आ का मात्रा लगेगा। संकेत प्लस एक सांकेतिक, वापस यहाँ पे आ का मात्रा स्पेशल लगाया गया है। धर्म प्लस एक धार्मिक।
अब हम करेंगे विलोम शब्द मिलान करो, यानी ऑपोजिट्स वर्ड को मैच करिए। आज़ाद, गुलाम, युद्ध, शांति, उन्नति उन्नति अवनति। उन्नति यानी प्रोग्रेस करना, अवनति मतलब पीछे जाना। प्रकट, गुप्त, एकता, अनेकता। राष्ट्र शब्द में ट के नीचे र का रूप ध्यान से देखें, यानी कि ट के नीचे है यहाँ पे र लगाया गया है। राष्ट्रीय से अन्य शब्द बनाओ, तो मतलब राष्ट्रीय में और शब्द जोड़कर नया शब्द बनाओ। राष्ट्र प्लस पति, राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट। राष्ट्र प्लस पिता, राष्ट्रपिता, फादर ऑफ द नेशन जो कि महात्मा गांधी हैं। राष्ट्र प्लस ईय, राष्ट्रीय यानी कि नेशनल, जैसे नेशनल बर्ड, नेशनल फ्लावर, राष्ट्रीय पक्षी, इस तरह से। राष्ट्र प्लस गान, राष्ट्रगान। नीचे राष्ट्रीय और धार्मिक पर्व घुल मिल गए हैं, उन्हें अलग अलग करके सही स्थान पर लिखो। राष्ट्रीय सॉरी जो धार्मिक पर्व होते हैं वो हमारे रिलीजन से रिलेटेड होते हैं, जो राष्ट्रीय पर्व होते हैं वो हमारे देश से रिलेटेड होते हैं। तो राष्ट्रीय पर्व की सूची में आता है पंद्रह अगस्त, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती। बाकी धार्मिक पर्व से की सूची में आता है दशहरा, ईद, दिवाली, होली और बैसाखी। अब हम करेंगे नए शब्द बनाओ। शांति प्लस प्रिय, शांति प्रिय। शांति प्लस पूर्वक, शांतिपूर्वक। सम्मान प्लस पूर्वक, सम्मान पूर्वक। प्रधान प्लस मंत्री, प्रधानमंत्री। स्व प्लस अभिमान, स्वाभिमान। सर्व प्लस प्रथम, सर्वप्रथम। राष्ट्र प्लस गान, राष्ट्रगान। राष्ट्रीय प्लस पर्व, राष्ट्रीय पर्व। प्रति प्लस वर्ष, प्रतिवर्ष, यानी कि हर साल। आगे बढ़ते हुए हम करते हैं झंडे पर एक नारा लिखो, जैसे झंडा ऊंचा रहे हमारा, यह है हमें प्राणों से प्यारा। तिरंगा है भारत की शान, रखेंगे हम इसका मान। तो इसी तरह हमने एक और बनाया नारा, हमारा तिरंगा है सबसे न्यारा, मुझको अपनी जान से प्यारा। राष्ट्रीय झंडे का चित्र बनाओ, उसमें रंग भरो और उस पर पांच वाक्य लिखो।
अब हम करते हैं नंबर टू, भारत के पड़ोसी देशों के नाम पता करो और उनके झंडे चिपकाओ। तो ये है पाकिस्तान का झंडा, भारत का पड़ोसी देश है पाकिस्तान, चीन, ये चाइना का झंडा, अफगानिस्तान, ये अफगानिस्तान का झंडा, नेपाल, तो ये रहा आपका नेपाल का झंडा। तो अब हम आ गए हैं पाठ की समाप्ति पर। आशा करते हैं आपको ये पाठ पसंद आया होगा। और भी पाठों के लिए please visit our channel and definitely subscribe to our channel and also share this video. Thank you very much everyone. Bye bye. Have a nice day.